कि हिंदी कलब में आपका बहुत-बहुत स्वागत हैं आज मैं आप लोगों के लिए क्लास शिक्स NCRT की वीडियो NCRT Science की वीडियो लेके आ रही हूं और यह जो है इसमें मैं चेप्टर वन चेप्टर टू डिस्कुशन करने वाली हूं और यह दोस्तों जो मैंने नोट्स पनाया हुआ है वह फुली NCRT वेस्ट है और इस नोट्स को बनाने से पहले मैंने जो प्रिविएस के क्वेश्चन है उसको दो से तीन बार किये हुए थे और पूरा आइडिया लेके कि किस तरह के क्वेश्चन पुछते हैं उस तरह से ही इस नोट्स को मैंने तयार किया हुआ है और इसको पढ़ लेने के बाद आपका 25 मार्क्स तो फिक्सीन हो जाएगा जैसा कि मैंने खुद गेन किया से दिसंबर के महिने में 186 करती हैं जो अभी से डैरेक्ट अभी इसमें तो नहीं साइन्स में नहीं पूछा हुआ है अब तक लेकिन हो सकता है पूछदे क्योंकि इसका शिक्र किया हुआ लेकिन इवियस में इसका पुरा पूर इस से क्वेस्टन बना हुआ है मैंने खुद इवियस का भी सेक्षन नकत्रा है तो इस से क्वेस्टे नहillarा है तो उसमें ये पुछा हुआ हाँ मध्यमक्षै पालन पुरिखार क def Lost को महीने में exvp से दिसंबर के महीने में कत्रित करती है और इसके लिए मकरंद को एक कत्रित करने के लिए जो है वो केवल और केवल माधा मधुमक्ही जो होती है वो काम करती है नर्म मधुमक्ही जो है वो बिल्कुल ही इसमें कोई हेल्प नहीं करता है ठीक और जो लीची का जो फूल है वो महिने में खिलता है थे तो आपको इसका पूरा-पूरा क्लियर हो गया होगा और दूसरा में यदि क्लासिक्स में पढ़ना है कि जन्तुओं को तीन वर्गो में विभाजित किया गया है प्रथम जो है वो साकाहारी है साकाहरी में कौन आजाएगा हिरन आ जाएगा दीतिये में मनसाहरी में बागा जाएगा और तीतिये में जो है वो सर्वाहरी सर्वाहरी में कौन आता है मनुसी आता है क्योंकि आप लोग जानते होंगे कि मनुसी जो है वो नौन भेज और भेज दोनों ही पसंद करता है खाना तो ये भी क्वेशन बनता है कि सर्वाहरी कि म प्रोटीन वसा विटामिन तथा खनीज लवण है इसके अतरीक हमारे भोजन हमारे हमारे सरीर में रुच्छांस तथा जल भी सामिल है ठीक है तो आप यह जानते होंगे कि पोशक तत्व जो है आप केवल कर्बो हैट्रेड ले लिए या केवल वसा रहे ले रहे हैं या केवल प्रोटीन ले रहे हैं तो आप उससे पोशक तत्व नहीं कह सकते हैं पोशक तत्व के लिए सारे चीजों की जरूरत होती है जैसे की कार्बो हैट्रेड और सब जैसे की कार्बो हैट्रेड हो गया प्रोटीन वसा विटामिन खनीज लवन और सबका सबका अलग-अलग रोल ठीक है जैसे कि हम बात करने परेंगा रूहें जाए को डान जने अर्ब क्या रूर्ट है यह जो है हम लोगों हिये हम लोगों को एनर्जी प्रिदा प्रादन करता है जैसे कहीं मतलब अगर कोई बहुत समय सकते को सब्सक्राइब लगता है उसके एनर्जी का जो है वो लॉस होने लगता है तो एनर्जी के लिए हम लोग क्या करते हैं ग्लुकोज पीते हैं ग्लुकोज में क्या पाया जाता है ठीक है अब प्रोटीन जो है प्रोटीन को सरीर वर्धक भी कहा जाता है और प्रोटीन जो है वह हमारे बोडी को बोडी को बोडी करने में बहुत ज़्यादा ह resur करता है और फॉटीन किसमें पाया जाता है तो प्रोटीन जितने भी दलहनी पदार्त है उसमें अम प्रोक्त आज सकते हैं जैसे कि मटर not मतर हो गया स्वयाविन हो गया शोलूम हो गया और जितने भी दलनी पदात हैं उसमीं हम लोगों को पर्टीन मिल जाएगा जैसा कि देखिए परंटीन यह खी पूच्छता है कि मतलब सभ्में पाया जाता है तो अगर तो इससे में सबसे अधिक तो इसमेंGO को लेंगे लेकिन फों में व्ञरब उर्जा प्रदान करना और वो जो है कर्डो आ Sagla AntransARS सबसे ज्यादा एंधेगा लेकिन कार्भोहेट्रड ही अच्छा होता है क्योंकि आप ज्यादा वसा लोगे तो क्या हो जाएगा फैट ज्यादा बढ़ जाता है जो कि हमारे सरीर के लिए अच्छा नहीं होता है और विटामिन्स का क्या काम है हमारे सरीर में जो विटामिन्स है वह हमारे सरीर में जितने हैं फॉसमें पाचने में बहुं स्था है इसके तर्ब ले सकते हैं कि इसके से तोरते आप जितने भी सबलगर सकते हैं तो आपको मिन्डरल्स धुछ दूंड़ मील जाएकं ठीक है तो विभीन खादे जाज कावल खाते हैं इसमें कार्बो हैट्रेट के लिए देखो इसका जाज बता देते हैं कि क्या जाज होता है कार्बो हैट्रेट कई परकार के होते हैं हमारे भोजन में पाए जाने वाले मुख्य कार्बोहेट्रेड मंड तथा सरक्रा के रूप में होते हैं अब मंड का परिछा देख लेते हैं किसी भी खादे पदार्थ या कच्छी सामागरी को लेते हैं तथा उस पर तनु आयोडीन विलियन की दो तिन काला हो जाए है तो मंड की उपस्तिती दर्शाता है मंड की उपस्तिती के लिए क्या करें है आप तो यह गया करेंगे और उसका कलर हो जाएगा काला या नीला हो जाए तो हम लोग कहेंगे कि उसमें मंड की उपस्थिती है ठीक है तो इसके लिए आप यह ले सकते हो आलू ले सकते हो आलू को काट लीजे दो भागों में और उस पे से आयोडीन का विलियन डाल दीजिए तो वह खुद ही आपको काला या निला रंग का पदार्थ ठीक है कि किसा स्टा यह है मंड मंड इस में मतलग कि कर्भाहीटेड इसका मैंने खुद से पारिचन किया हूए इसका मैं यह नोड'm Branner ही ती तब मैंने इसको पारिचन किया हुआ है अब प्रोटीन का परीचन कि लेते हैं घान्त बनाये सब्स्कों का पर सलूपेड तथाzh कास्टिक सोडा का विलियन उसमें डालेंगे और उसको हिलाएंगे हिलाने के बाद जब वैगनी रंग देगा तो हम लोग कहेंगे कि इसमें प्रोटीन भरपूर मात्रा में है और वसा के लिए क्या करते हैं वसा का तो वहुत ही हीजी है आप खुद से कर सकते हो यह तो प्रो ना कि कहें है परशाद कर रूप में मिला यह सम पुए जो हूँ और पूरत देल जैसा तो यह किस चीज का उपस्तिती दर्स आता है वसा का देखिए जो घटक है Zeus और क्या काम करता है और उसमें कोई क्या-क्या अस्रोत होता है उसके बारे में हम लोग डिसकस करेंगे कार्बोहाइट्रेट जो है वो हमें उर्जा प्रदान करता है और इसके लिए क्या-क्या sources हैं तो carbohydrate के लिए गेहूं चावल बाजिरा मक्का आलू गर्ना पपीता तर्भूज आम तथा मक्का में carbohydrate पाया जाता है गेहूं चावल तो आप लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे लेकिन इसमें से पपीता और तर्भूज को याद कर लिजिए और आम को जितने भी एक मेंने यह ठ्रिक लगाया हुआ है कि जितने भी मीठा लगते हैं बहुत ज़्यदा आपको मीठा लगेगा दिखाने में और पका हुआ रहेगा वह लगबग आपको कर्भोहेट्रेट के अंदर आ जाएगा ठीक है और वसा कैसे कैसे प्राप्त किया जाता है वसा को प्राप्त करने के लिए दो चीज़ें होते हैं एक तो पादाप असरुत होते हैं और दूसरा जो होता है वह जंतु असरुत होता है तो पहला में क्या आएगा पादाप वाला में मुंगफली गीरी तील नारियल नारियल या का तेल सभी प्रकार का तेल कि यह किसमें आजाएगा आपका पादफर्त में आजाएगा लेकिन हम लोग क्या को जयने, वसा जो होता है वह हम चले को जन्तु से प्राप्त होता है ज़से की मांसे- मंस में चीकेन वj aggi rap जो पढाशा है वह बहुत जल्दी मोटे हो जाते हैं किस वज़ते e है जाते हैं व् fiction बगी किसी में घी मैं हुता है राए तरह सuk और दूद की चाहिब ल्गार शेक्त कर्छा चीजली मोटे हो तो यह हुए, प्रोटीन का देख लेते हैं, प्रोटीन जो होता है, प्रोटीन सरीर की व्रीधी तथा स्वास्त रखने के लिए जरूरी है, और प्रोटीन किस में पाया जाता है, मटर, चना, मूंग, राजमा, सभी प्रकार के दाल में पाया जाता है, और दूसरा जो होता है उसमें मांस मचली में भी पाया जाता है, देखें, मांस मचली, पनीर, अंडा, दूद में भी प्रोटीन पाया जाता है, ठीक, विटामिन देखते हैं, विटामिन जो होता है, रोग से रच्छा, आंक, अस्थी, आंक, अस्थियां, दात, मसूरों को स्वस्थ रखने के लिए जरूरी होता है विटामिन ठीक है इसमें जो विटामिन में देख लेते हैं विटामिन ए में क्या आया जाएगा गाजर दूद मचली तेल पपीता ठीक है सबसे जदा विटामिन ए किसमें पाया जाता है वो गाजर में पाया जाता है उसके बाद जो दूद में भी पाया जात सब खड़ते हैं इसमें से आप उच्रोट याद कर सकते हैं क्यूंकि अंड़न नहीं होता है acost मिर्च का खोज हुआ था यह भी बताई आप लोग मिर्च एवियस में पढ़ना है मिर्च जो हुआ था खोज वो कहा हुआ था पूर्तगाल में हुआ था ठीक आपको की बिटामिन बिटामिनले भी परह जाता है दूद में और यह बीडामिन डी भी पायā जाता है दूद में बहुत सारे चीज पाया जाते है आपको Mobo फैकंट भी वागा बिटामिन डे रीमें दूद में गाहत ही थेर प्छली-वेगरा जो होंट रूदक है इसके वह क नमक में भी आयोडीन पायोता है अदर्क जो है अदर्क में भी आयोडीन पायोता है और धिंगा से अधिक में आपको एक से अधिक चीजें भी मिल सकती हैं लोहा के कुछ असुरत देख लेते हैं लोहा किस चीज में पाया जाता है यानि कि आईरन किस किस चीज में पाया जाता है तो सबसे अधिक जो आईरन होता है वो पालक में पाया जाता है या कृत में भी पाया जाता ह तो हम लोलग जान जाते हैं इस में क्या है और यह में क्या ऑञ जाता है तो ब्राउन जैसा जो भीड़ा चाहें कि उपस्थीति है के ली मिलःसिय में किस उपेश्थ fragr कख फोता बहुत है कैना में जो हाइस कालीसियम जो होता है कुछ कग तक पाए जाता है। लेकिन जो उजला वला भाग में पाए। बहुद्ध में प्रोटीन पाहाग। इस में थे परिप में यह सुराओ सब क nut कब होता ह। अंडा का जो उजला वाला भाग होता है उसमें प्रोटीन पाया जाता है और रुच्छांस के मुखे अस्रोत साबूत, खद्यान, डाल, आलू, ताजे, फल, सबजियां जो होती है उसमें रुच्छांस पाया जाता है हमें रुच्छांस के भी जरूरत होती है देखे कि रुच्छांस भी नप पचे हुए भोजन को बाहर निकालने में हमारी सहता करता है भोजन को ज्यादा देर तक पकाने पर विटामिन C असानी से नस्ट हो जाता है देखें ये कोशन भी बहुत ज्यादा पूछता है कहीं कहीं कि कौन ऐसा विटामिन है जिसे ज्यादा देर तक पकाने पर वो नस्ट हो जाता है तो इसका अंसर क्या होगा विटामिन C होगा आगे देख लेते हैं विटामिन एम खनीज लवडों के अभाव से होने वाला रोग विकार क्या क्या है देखें विटामिन A की कमी अगर हो जाएगा तो क्या होगा दृष्टी हिंता हो जाएगा और दृष्टी हिंता होगा तो क देरे कमरे में कम दिखाई देना और विटामिन B की Państwo कमई से बेरी बेरी नामक रोक होता है। और बेरी बेरी जब रोक होता है तो उसका क्या पहजान है दुर्वल पेचिया और कामद करने की उज़गर में कम आाजाते हैं। विटामिन सी विटामिन डी की कमी से क्या होता है रेकेट्स होता है रिकेट्स नमक बिमारी जब होगी तो अस्थियों का मुलायम होके मूड जाना यही इसका पचान है और कैलिसियम की अगर कमी होगी तो अस्थियायम दंत 6 होने लगेगा और उसमें क्या लच्छन क्या है कमजोर अस्थियायम दंत 6 हो जाता है ठीक है आयोडीन के कमी से क्या होता है घेंगा या ग्वाइटर नमक रोग हो जाता है और लच्छन क्या है गर्दन की गरंथी का फूल जाना ग्वाइटर रोग होगा तो गर्दन की गरंथी तो फूल ही जाएगा बहुत लोगों का देखिएगा पूरा फूला फूला रहता ह पहले जमाने में ऐसा ज़्यादा होता था जब वह पूरा बड़ा वाला जो नमक खाते थे इसमें की आयोडीन नहीं पाया ज़ता था तो इस वज़न से बहुत बिमारी होती थी इस तरह की और बच्चे के मांसिक विकलंगता भी हो जाती है वो मांसिक रूप से विकलंग हो बाइए ऑफ है और लुहा जो है लुहा यानि की आईरेन की कमी से अरक्ता यान ऐने के अनियमिया होता है और जब अनियमिया होगा तो आपको कमजोरी सबसे चादा लगेगी ठीक है तो अभी लेस अकास्ट करते हैं प्लीज आप लोग कमेंट करके बताईए तो थैंक यू सब्सक्राइब कीजे हिंदी क्लब को दबाईए इस बेल आइकान को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सब से पहले शेयर करें अपनी दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाब उठा सके ये सब बिलकुल फ्री है